किसरी अखले स्यादो जी को ना तो कुरोना का टीका पसंद था और ना ये माथे का टीका पसंद है और उनकी जो तुष्टी करण की निती है उस तुष्टी करण की निती करण माथे का टीका नहीं पसंद करते हैं और भाजबा विरोध के अहिंकार में वह कोरोना के ठीका को नहीं पसंद करते हैं उनको इस पड़ा लिखा इंसान एक कई बार सांसद रहा हुआ वेक्ती पांच साल तक प्रदेश का मुपंत्री रहा हुआ वेक्ती अगर कोई बैक्सीन पर सवाल उठाए हुए तो मैं समझत कि इसे उनका बचकाना बयान कहा जाएगा ये बैग्यानिकों का अपमान करने वाला बयान कहा जाएगा ये आत्म निरभर वैक्सीन के मामले में देश को बनाने वालों का जहां सम्मान होना चाहिए वहीं उनके प्रति इस प्रकार की टिप्रडी अनावस्यक है मैं देखा नहीं हूं कौन से वीडियो के आप बात कर रहे हैं लेकिन समाजवादी पार्टी के कोई भी विशेश तवर से सैफ़ाई परिवार के नेता हैं उनके अभी रोम रोम में जो सत्ता की अकड़ होती है वो भरी हुई है मलब जैसे कहते हैं रसी जल गई है लेकिन एठन नहीं गई है वही इस्तिति रहती है अमेठी में सर एक जिससरा से अमेठी में कॉंग्रेस का राले के बाद और फोर ही कॉंग्रेस आरोप लगा रही है कि जो है यह फैसन है यह फैसन है कांग्रेस हो सपा हो बसपा हो या जिन राज्यों में भाजपा सत्ता में या भीपच में है वहाँ फैसन है कि उनके खिलाब कुछ हो जाए तो भाजपप पर रहरोप लगा दो सबसे सरहलका में ही है लेकिन जो सच होगा जात में सामने आएगा और जो दोसी होंगे उनके खिलाब कर वही है सपा और कांग्रेस दोनों अंतर कलह का सिकार अगर सपा में चाचा भतीजे और सचेरे भाईयों में नहीं पड़ती है तो कांग्रेस के अंदर भाई और बहन में नहीं पड़ती है यह सारजनिक हो चुका किसी स्थिपा नहीं लेकिन इससे हमें लेना देना नहीं है हमारा तो एक ही बात कहना है कि सपा समाप्टवाधी पार्टी बैसका बिल्कुल समाप्टवाधी पार्टी कांग्रेस मुक्त भारत उन्होंने क्या कहा है उन्होंने क्या कहा है मैं देखा नहीं लेकिन चार जून को 400 पार होगा